देखिए, Modern Theory Of Rent, जिसको हम इकोनॉमिक rent भी कहते हैं, और हिंदी में अगर बात करें तो लगान का आधुनिक सिद्धांत इसको कहते हैं, और इकोनॉमिक rent को कहते हैं आर्थिक लगान। ये जो थ्योरी है ये रिकार्डियन की थ्योरी से क्यों अलग है, पहले हम ज़रा इसके बारे में पढ़ते हैं, तब आपको समझ में आएगा कि ये जो थ्योरी है ये रिकार्डियन की थ्योरी से किस तरीके से डिफरेंट है। सबसे पहली बात तो according to modern theory, Ricardian के अंदर तो हमने ये पढ़ा था कि भाई जो किराया जो होता है, जैसे कि उत्पादन के जो साधन होते हैं, उत्पादन के जो साधन होते हैं, हमने बोला भाई चार तरीके के साधन होते हैं। सबसे पहला जो होता है वो होता है भूमि, दूसरा जो होता है वो होता है भूमि, दूसरा जो होता है वो होता है पूंजी, भूमि श्रम पूंजी उद्यम, भूमि श्रम पूंजी और उद्यम, ये चार तरीके के जो हैं फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं। तो रिकार्डियन के अकॉर्डिंगली जो किराया लगता था वो केवल ज़मीन पे लगता था, ठीक है, रिकार्डियन के अकॉर्डिंगली। लेकिन Modern Theory Of Rent के अकॉर्डिंगली जो किराया है वो केवल ज़मीन पे नहीं लगता, ज़मीन के साथ साथ वो जो है लेबर पे भी लगता है, कैपिटल पे भी लगता है और उद्यमी पे भी लगता है। मॉडर्न थ्योरी के अंतर्गत जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, चारों के चारों उत्पादन के जो चार साधन होते हैं, भूमि, श्रम, पूंजी, उद्यम, इन सब पे लगता है। अब ये क्या है जरा ये समझिए। पहले हम जरा इसके मीनिंग की बात करते हैं कि आखिर Modern Theory Of Rent जो है वो क्या कहती है। तो ये कह रहा है कि अधिशेष के, अधिशेष के विचार का जो सार है वो वह, वह अधिक्य है जो किसी साधन की इकाई उस न्यूनतम आय के अतिरिक्त, उस न्यूनतम आय के अतिरिक्त प्राप्त करती है जो कि साधन को अपने वर्तमान कार्य को करते रहने के लिए आवश्यक होती है या आवश्यक है। अब ये क्या कह रहा है अर्थ में, ये अर्थ में क्या कह रहा है ये तो समझ पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, बिल्कुल भी जो है समझ में नहीं आ पा रहा है कि आखिर भाई ये जो है, आखिर ये जो है क्या कहना चाह रहा है, ठीक है। इसको हम जो है, इसको हम जो है एक एग्जाम्पल से समझते हैं तो आपको जो है बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा कि आखिर ये क्या कहना चाह रहा है। तो Modern Theory Of Rent के अकॉर्डिंगली किराया जो है भाई ये सब पे लगेगा, ठीक है। यहाँ पे एक बात चल रही है कि देखो पहले आप कॉन्सेप्ट समझिए क्या है। पहले हम समझते हैं ज़मीन के कॉन्सेप्ट से, भूमि के कॉन्सेप्ट से समझते हैं कि आखिर ये जो है क्या कहना चाह रहा है। उसने बोला कि भाई मान लीजिए, मान लीजिए एक ज़मीन है, ठीक है, मान लीजिए ये एक ज़मीन है, ठीक है, और इस ज़मीन पे जो है, इस ज़मीन पे जो है, अ, मान लीजिए क्या कहते हैं, ये कह सकते हो कि एक ए बंदा है, ठीक है, और एक बी बंदा है, दो बंदे हैं, एक ए बंदा है और एक बी बंदा है। ए बंदा जो है इस ज़मीन के ये कह रहा है कि मैं जो है चालीस हज़ार रुपये का किराया दूंगा, और बी जो बंदा है वो ये कह रहा है कि मैं जो है इस ज़मीन का पैंतालीस हज़ार रुपये किराया दूंगा। ज़मीन लिमिटेड है, एक ही ज़मीन है, दो बंदे लेने के लिए तैयार हैं कि मुझे दे दो मैं चालीस हज़ार दे दूंगा किराया, और वो कह रहा है मुझे दे दो मैं पैंतालीस हज़ार दे दूंगा किराया। और जो ओनर है, और जो ओनर है उसका नाम है एक्स। अब उसके सामने दो बंदे हैं, ऐसे और भी बंदे होंगे, और भी बंदे होंगे ऐसे उसके सामने। तो भाई उसके सामने फ़िलहाल अभी दो बंदे हैं, मिनिमम चालीस मिल रहे हैं और मैक्सिमम पैंतालीस हज़ार रुपये मिल रहे हैं उसकी ज़मीन के। तो उसने क्या करा, उसने जो है इस पैंतालीस हज़ार को सिलेक्ट कर लिया कि मैं ज़मीन जो है मैं इसको दूंगा, मैं ज़मीन जो है मैं ज़मीन जो है मैं इसको नहीं देने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो मॉडर्न थ्योरी के अकॉर्डिंगली जो इकोनॉमिक rent होगा वो कितना होगा, जो जो उसके मिनिमम rent से जितना भी ज़्यादा मिल रहा है, कितना वो चालीस भी मिल रहा था उसको, लेकिन उसके मिनिमम से उसको कितना ज़्यादा मिल रहा है, पाँच हज़ार रुपये। अकॉर्डिंग टू मॉडर्न थ्योरी यहाँ पे जो किराया होगा वो होगा पैंतालीस हज़ार में से चालीस हज़ार को अगर हम माइनस कर दें तो ये जो पाँच हज़ार रुपये का ये जो यहाँ पे एक्सिस आ रहा है, ये जो एक्सिस आ रहा है, ये जो सरप्लस आ रहा है, यही क्या है, यही जो है मॉडर्न थ्योरी के अकॉर्डिंगली rent कहलाएगा। अच्छा, इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो, मान लीजिए कि एक किसान है, उसके पास एक ये ज़मीन है, ठीक है। अब वो इस ज़मीन पे जो है गन्ना भी उगा सकता है और इस ज़मीन पे जो है गन्ने के सिवा इस ज़मीन पे जो है वो कपास भी उगा सकता है। अगर वो इस ज़मीन पे गन्ना उगाता है तो मान लीजिए उसको जो इनकम होती है वो होती है, आय जो होती है वो होती है पंद्रह सौ रुपये की, ठीक है। और अगर वो यहाँ पे कपास को अगर उगा दे तो अब उसको जो इनकम होगी वो होगी बारह सौ रुपये की, ठीक है। तो यहाँ पे उसको जो है उसने सिलेक्ट कर लिया कि भाई मैं तो गन्ने को उगाऊंगा, कपास को नहीं उगाऊंगा, क्योंकि उससे कम अर्निंग होगी मेरे को और गन्ने को उगाने से मुझे तीन सौ रुपये की ज़्यादा अर्निंग होगी। तो यहाँ पर जो है अगर हम बात करते हैं transfer earning की, तो यहाँ पे जो एक्सिस है वो कितना आएगा, पंद्रह सौ में से अगर मैं बारह सौ को माइनस कर दूं तो यहाँ पर जो एक्सिस आएगा वो आएगा तीन सौ रुपये।
तीन सौ।
तो ये आ जाएगा इसके अकॉर्डिंगली कि भाई लैंड पे ऐसे लगता है कि अगर आपके पास, कहने का मतलब ये है कि दो विकल्प हैं, एक मिनिमम कि भाई मिनिमम तो इतना मिलेगा ही मिलेगा, और एक होता है मैक्सिमम। तो हम क्या करते हैं, मैक्सिमम को सिलेक्ट कर लेते हैं और मिनिमम को रिजेक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो जो हमें मिनिमम को जो हमने रिजेक्ट किया है उन दोनों का जो डिफरेंस है वही क्या है, यहाँ पे जो बात चल रही थी सरप्लस के लिए बात चल रही थी। जैसे कि यहाँ पे दो बंदे थे, एक ए बंदा था एक बी बंदा था। ए बंदा ज़मीन के चालीस हज़ार रुपये देने के लिए तैयार है, बी बंदा पैंतालीस हज़ार देने के लिए तैयार है। तो बी ने पैंतालीस दिए, उसलिए उसके पास है ज़मीन। अगर वो भी चालीस दे रहा होता तो हो सकता है किसी और के पास होती ज़मीन, अगर या इससे कोई ज़्यादा वाला होता, पैंतालीस से भी ज़्यादा वाला, तो हो सकता है उस बंदे के पास होती, बी बी के पास भी जो है ज़मीन ना होती। अब समझिए ये तो था इसके अकॉर्डिंगली, लैंड के अकॉर्डिंगली। अब समझिए लेबर के अकॉर्डिंगली, श्रम के अकॉर्डिंगली। हर बंदा जो है, हर बंदा जो है वो भाई लेबर होता है, ठीक है। तो मान लीजिए, मान लीजिए एक लेबर है, मान लीजिए एक लेबर है, तो वो जो है, चलो मान लो मैं ही हूँ, ठीक है, मैं ही हूँ, और मेरे पास जो है ना, मेरे पास जो है दो विकल्प हैं। क्या? या तो मैं स्कूल में पढ़ाने लग जाऊँ, ठीक है, या तो मैं स्कूल में पढ़ाने लग जाऊँ। अगर मैं स्कूल में पढ़ाता हूँ तो मेरे को कितने सैलरी मिलेगी? तो मेरे को सैलरी मिलेगी मान लीजिए ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ भी।
आपका नाम सर रोहित है?
हाँ जी, तो तो
सच्चा जी, मुझे अब पता लगा।
<laughs> तो अगर जो है, अगर जो है मैं स्कूल में पढ़ाता हूँ तो मेरे को कितने मिलेंगे? मेरे को मिलेंगे बीस हज़ार रुपये। और अगर जो है, अगर जो है मान लीजिए मेरे पास दूसरी एक और जॉब है, मेरे पास दूसरी एक और जॉब है, मान लीजिए मेरे पास है कि मैं, मैं जो है मैं बैंक में भी जॉब कर सकता हूँ। अगर मैं वहाँ पे करता हूँ तो मान लीजिए मुझे जो मिलेंगे, मुझे मिलेंगे अट्ठारह हज़ार रुपये। अब मेरे पास ये लेबर है और मेरे पास दो विकल्प हैं भाई, मैं यहाँ पे भी जॉब कर सकता हूँ और मैं यहाँ पे भी जॉब कर सकता हूँ, कहीं पे भी जॉब कर सकता हूँ, दोनों विकल्प हैं मेरे पास। तो मैंने क्या किया, मान लो मैंने स्कूल को सिलेक्ट कर लिया, बैंक को रिजेक्ट कर दिया कि यार यहाँ तो कम मिल रहे हैं हटा, स्कूल में ज़्यादा मिल रहे हैं। तो यहाँ पे जो एक्सिस rent होगा वो कितना होगा, वो होगा बीस हज़ार माइनस अट्ठारह हज़ार is equal to two thousand rupees. तो ये हो गया लेबर के अकॉर्डिंगली। तो यहाँ पे देखिए मॉडर्न थ्योरी के अकॉर्डिंगली केवल ज़मीन पे नहीं लग रहा, ज़मीन के साथ साथ इस पे भी लगा, इस पे भी लगा। अब हम समझते हैं पूंजी के अकॉर्डिंगली। पूंजी के अकॉर्डिंगली अगर हम बात करें, पूंजी के अकॉर्डिंगली अगर हम बात करते हैं, पूंजी का मतलब होता है पैसा, ठीक है, कैपिटल को कहते हैं पूंजी। तो मा-, मान लीजिए आपके पास पैसा है, मान लीजिए आपके पास एक लाख रुपए हैं, ठीक है। तो इस एक लाख रुपए को अगर आप ए प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्ट करते हो, निवेश करते हो, तो मान लीजिए आपको बारह परसेंट का रिटर्न मिलेगा। और अगर किसी बी प्रोजेक्ट के अंदर निवेश कर देते हो तो आपको जो है पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिलेगा। तो हमेशा आपके पास दो विकल्प है कि भाई क्या करें, इसका ए में लगाएं या बी में लगाएं। तो आपने सोचा यार ए में तो छोड़े, यहाँ तो बारह परसेंट है, बी में जो है पंद्रह परसेंट का मिल रहा है, यहाँ पे तीन परसेंट का ज़्यादा मिल रहा है। तो यहाँ पे आपने क्या करा, ए को रिजेक्ट कर दिया और बी को सिलेक्ट कर दिया। तो यहाँ पे कैपिटल के लिए अगर बारह परसेंट आप यहाँ लगाते तो बारह हज़ार का वो मिलता, यहाँ पे लगा रहे हो तो यहाँ पे आपको पंद्रह हज़ार का ब्याज मिलेगा या रिटर्न मिलेगा, फ़ायदा होगा यहाँ पे आपको। तो इसके अकॉर्डिंगली कितना आ जाएगा, पंद्रह हज़ार माइनस बारह हज़ार is equal to is equal to three thousand rupees के अकॉर्डिंगली ये आ जाएगा पूंजी का। तो यहाँ पे मॉडर्न थ्योरी के अकॉर्डिंगली केवल जो है, मॉडर्न थ्योरी के अकॉर्डिंगली केवल जो है फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के केवल ज़मीन पे नहीं लगता, ज़मीन के साथ साथ लेबर, कैपिटल, इन सब पे जो है किराया लगता है। ये क्या है कि किसी भी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन का जो उसके मिनिमम से जो उसको एक्स्ट्रा मिल रहा है, जैसे कि ये ज़मीन है, ये ज़मीन है, ये पैंतालीस दे रहा है इसलिए इसके पास है, अगर कोई इससे और ज़्यादा वाला होता तो उसके पास पहुंच जाती। ए को क्यों नहीं मिली, क्योंकि उससे ज़्यादा वाला जो बी है, जो उससे ज़्यादा वाला जो बी है वो जो है उससे ज़्यादा किराया दे रहा है, इस वजह से इसके पास है, ठीक है। इसी इसी तरह इसी तरह ये जो लेबर है, मेरे पास दो दो ऑप्शन थे, मेरे पास दो ऑप्शन थे, या तो मैं स्कूल में कर सकता हूँ या मैं बैंक में। तो उस लेबर ने क्या करा, वो स्कूल में क्यों कर रहा है, स्कूल में क्यों कर रहा है वो जॉब, क्योंकि बीस हज़ार रुपये मिल रहे हैं। अगर स्कूल में भी अट्ठारह ही मिल रहे होते या बैंक में भी अट्ठारह ही मिल रहे होते फिर तो कहीं भी कर लेता, फिर क्या फिर क्या जा रहा है, फिर तो कुछ भी नहीं होता, फिर फिर तो कहीं भी कर सकता था वो। वो स्कूल में अभी इसलिए है, स्कूल में वर्क इसलिए कर रहा है क्योंकि वहाँ पे दो हज़ार रुपये ज़्यादा मिल रहे हैं एज कंपैरिजन टू जो उसकी ऑल्टरनेटिव जॉब है। इसी तरीके से कैपिटल, आपके पास एक लाख रुपए थे, आपने इसको बी वाले में इसलिए लगाया है ताकि भाई बारह परसेंट तो मिनिमम यहाँ मिल ही रहा है ना, यहाँ पे भी तो मिनिमम तो बारह मिल ही रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको तीन परसेंट का एक्स्ट्रा मिल रहा है, इसलिए आपने अपने एक लाख रुपए इस बी प्रोजेक्ट में लगा दिए बिना ना कि ए के अंदर। तो यहाँ पे जो है अकॉर्डिंग टू मॉडर्न थ्योरी यहाँ पे केवल किराए जो है वो भूमि पे ना लगकर सब पे लगता है। और है क्या मॉडर्न थ्योरी के अकॉर्डिंगली जो इकोनॉमिक rent है वो क्या है, एक्सेस। यहाँ पे उसने बोला सरप्लस का जो सार है वो क्या है, जो किसी भी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की जो उसकी न्यूनतम आय है उसके अतिरिक्त जो आय प्राप्त होती है उस फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को वहाँ पे वर्किंग करने के लिए, वही जो है इकोनॉमिक rent है इसके अकॉर्डिंगली। अगर हम इसको ग्राफ से समझें तो इसके अंदर दो तरीके के ग्राफ आपको समझने हैं। देखिए बहुत ही ईजी इसका ग्राफ है। मान लीजिए पहली सिचुएशन के अंदर हम लेते हैं, जैसे मैंने आपको ये बोला कि भाई दो बंदे हैं, एक ए एक बी, एक चालीस हज़ार दे रहा है और एक पैंतालीस हज़ार में दे रहा है। अगर मान लीजिए, अगर मान लीजिए सभी बेटा चालीस, अगर सभी चालीस हज़ार रुपये दे रहे होते किराया, फिर क्या होता? मतलब कोई ना तो चालीस से ज़्यादा देने वाला है ना कम देने वाला है। तो जो आपका बनता सप्लाई कर्व वो बनता कुछ इस तरीके का, सभी चालीस दे रहे हैं, ठीक है, कोई जो है, कोई जो है चा-, कोई जो है चालीस से ना तो ज़्यादा दे रहा है ना कम दे रहा। इसको कहते हैं कि पूर्ण प्रतियोगिता का बाजार है, अगर सब चालीस का ही दे रहे हैं, पूर्ण प्रतियोगिता, अगर ऐसा कुछ है सब चालीस में दे रहे हैं, तो मतलब जो सप्लाई है वो कैसी है, जो सप्लाई है इसको कहते हैं पूर्ण, पूर्ण लोचदार। एक होती है पूर्ण लोचदार, एक होती है पूर्ण लोचदार, पूर्ण परफेक्टली इलास्टिक है। तो अगर ऐसा कुछ होता, सब चालीस हज़ार का ही दे रहे, कोई नहीं दे रहा, और डिमांड है ऐसी, डिमांड ये रही, तो अब अरे यार ऐसी, ऐसी उसके अकॉर्डिंगली आपको ध्यान रखना है, ऐस डिमांड कितनी है, देने वाले चालीस और लेने वाला भी चालीस, सब चालीस का ही दे रहे हैं। तो ऐसी सिचुएशन के अकॉर्डिंगली जब आपकी जो पूर्ति है वो पूर्ण लोचदार होती है, तो यहाँ पे डिमांड कितनी है वो भी चालीस का ही है और चालीस ही दे रहा है, मतलब देने वाला भी किराया जो चार्ज करने वाला है वो भी चालीस ही मांग रहा है और देने वाला भी चालीस, चालीस, चालीस। तो ऐसी सिचुएशन में एक्सेस rent कितना होगा, चालीस हज़ार माइनस चालीस हज़ार इज इक्वल टू जीरो। ऐसी सिचुएशन में कोई भी किराया नहीं होगा, कोई भी इकोनॉमिक rent, इकोनॉमिक rent नहीं होगा, मतलब ग्रॉस rent तो होगा, किराया तो है चालीस हज़ार, लेकिन एक्सेस नहीं होगा, क्योंकि जो फ़ायदा होना चाहिए था वो नहीं है यहाँ पे, क्योंकि जो सप्लाई है वो पूर्ण लोचदार है। अच्छा, अब हम बात करते हैं दूसरी सिचुएशन की। अगर मान लीजिए यहाँ पे तो थी सप्लाई पूर्ण लोचदार के सभी चालीस दे रहे हैं, लेकिन अगर सप्लाई पूर्ण लोचदार ना होकर कम लोचदार अगर होती तो फिर क्या, फिर जो है, फिर क्या होता, मान लीजिए, मान लीजिए डिमांड जो है वो कुछ इस तरीके की है, ठीक है, और जो सप्लाई है, सप्लाई को यहाँ से आप बना सकते हो इसके, इसमें ऐसे तो यू बनता है सीधा, लेकिन अभी हमें वो rent निकालना है, इस वजह से आप इसको यहाँ पे टच कर सकते हो। तो अगर सप्लाई कम लोचदार होती तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता, अब देखिए ऐसी सिचुएशन में जो ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला, ये वाला जो पोर्शन है ये क्या कहलाता, ये वाला जो पोर्शन है ये कहलाता आपका सरप्लस या एक्सेस। के भाई यहाँ सकते वो कितना कह रहा था, यहाँ तक तो वो कह रहा था चालीस चालीस चालीस, लेकिन यहाँ पर आने के पहुँचने के बाद ये जो इक्विलिब्रियम का पॉइंट,
सर ये डिमांड वाली लाइन इसको क्यों काट रही हो बार मतलब जैसे ये
भाई इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम इकोनॉमिक्स के अंदर वहाँ पर होता है, इक्विलिब्रियम इकोनॉमिक्स के अंदर वहाँ पर होता है जहाँ पे मांग और पूर्ति जो है आपस में बराबर हो जाते हैं, वहाँ पर जो है इक्विलिब्रियम होता है। इस वजह से ये डिमांड जो है सप्लाई कर्व को वहाँ पर जो है इंटरसेक्ट कर रही है। तो डिमांड सप्लाई को यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है, तो जो संतुलन का जो पॉइंट है, जो इक्विलिब्रियम का जो पॉइंट है वो आ गया यहाँ पे, यहाँ आ गया संतुलन। और जो एक्सिस है वो क्या है, ये कि बात ये हो गई 45 और यहाँ से कितनी बात चल रही थी 40 की, ठीक है। तो ये यहाँ से जो है 40 40 40 करता करता तब जाके यहाँ पे बात पक्की हो गई 45,000 में। तो यहाँ पर जो इकोनॉमिक rent है वो है 45,000 माइनस चालीस हज़ार is equal to पाँच हज़ार रुपये।
पाँच है।
तो ये कब होगा ऐसा? ऐसा तब होगा जब पूर्ति जो है वो कम लोचदार होगी, तो ऐसा होगा। अगर पूर्ति जो है वो पूर्ण, पूर्ण लोचदार है, यहाँ पूर्ण लिखा है मैंने, परफेक्टली लिखा, इसका मतलब होता है परफेक्टली। परफेक्टली अगर आपकी इलास्टिक है तो कोई भी इकोनॉमिक rent नहीं होता, लेकिन जब थोड़ी लेस इलास्टिक होती है तो जो है, तो जो है इकोनॉमिक इकोनॉमिक rent होता है। ये है according to modern theory of rent. ऐसा ही, ऐसा ही सब में होगा। ये जैसे मैंने सारे एग्जाम्पल दिए, जैसे मैंने ज़मीन का एग्जाम्पल दिया, ऐसे आप इसको लेबर में भी लगा सकते हो कि मान लो हर जॉब पे अगर उसको, हर जॉब पे अगर उसको बीस हज़ार ही मिल रहे होते और वो बीस हज़ार ही मिल रहे होते तो भाई ऐसी चाहे बैंक में करूँ, चाहे स्कूल में करूँ, चाहे अपना कोचिंग खोलूँ, कुछ भी करूँ, बीस हज़ार रुपये की ही इनकम होगी। तो ऐसी सिचुएशन में कोई भी इकोनॉमिक rent नहीं होगा, तो ये इसको ये वाला बन जाता। लेकिन अगर दो ऑप्शन है, एक जगह बीस मिल रही है, एक जगह पच्चीस मिल रही है, तो इकोनॉमिक rent होता। ऐसे ही कैपिटल का लगा लीजिए, अगर हर जगह बारह परसेंट का ही रिटर्न मिल रहा होता, चाहे मैं ए में लगाऊं, चाहे मैं बी में लगाऊं, चाहे मैं सी में लगाऊं, तो भाई ऐसी सिचुएशन में कोई भी इकोनॉमिक rent नहीं होता। लेकिन जब आपके पास दो ऑप्शन है, एक जगह कम मिल रहा है, एक जगह ज़्यादा मिल रहा है, इस वजह से इकोनॉमिक rent जो है वो क्रिएट होता है। तो Modern Theory Of Rent के अंदर आपको क्या करना है, ये मीनिंग लिखना है, ये ध्यान रखना है। सब पे जो है यहाँ पे किराया सब पे चार्ज होता है, ये दो सारे के एग्जाम्पल दे सकते हो, ज़मीन का भी दे सकते हो, लेबर का भी दे सकते हो, कैपिटल का भी दे सकते हो, और ये डायग्राम बनाने हैं दोनों के दोनों। इस तरीके से आप Modern Theory Of Rent को, अच्छा अब ये कार्ड, रिकार्डो की से, रिकार्डो की थ्योरी से कैसे डिफरेंट है? रिकार्डो की थ्योरी के अंदर जो है ट्रांसफ़र, ये एक्सिस की कोई बात ही नहीं चलती थी। सबसे पहली बात तो वहाँ पे क्या था, वहाँ पे तो ये था सब जीरो से उठते हैं। वो कहता है रिकार्डो के एक ऐसी ज़मीन होगी जिसका कोई लैंड ही, जिसका कोई किराया ही नहीं होगा, वहाँ पे वो बात चलती है। और दूसरा रिकार्डो के अकॉर्डिंगली किराया केवल ज़मीन पे लगता है, उसने जो है लेबर पे, कैपिटल पे, उसकी तो कोई बात ही नहीं करी है। तो दो चीज़ें हैं जो डिफरेंस है मॉडर्न थ्योरी और रिकार्डो की थ्योरी के अंदर। पहला, वो केवल ज़मीन पे लगाता है, लेकिन यहाँ ज़मीन के अलावा और भी फैक्टर पे लगता है। दूसरा, वहाँ पे कि, ऐसे किसी सरप्लस की बात ही नहीं की गई है। वहाँ पे सब कोई, हर कोई बेस से उठता है जीरो से, कि अगर ये है इससे अगर कोई नीचे वाला होगा तो अगली वाली पे किराया लगेगा, अदरवाइज नहीं लगेगा। तो ये बेसिकली दो डिफरेंस हैं रिकार्डो की थ्योरी में और मॉडर्न थ्योरी के अंदर। ठीक है जी।